हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं लेके आई हूँ आपके पास थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक oogenesis. एक्चुअली ये डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन हमने इसको कभी भी फ्लो चार्ट या एक सीरीज में नहीं पढ़ा। आज मैं आपको oogenesis के सबसे डिफिकल्ट क्या है primary follicle, secondary, tertiary, Graafian follicle और वो कैसे डिफरेंट है oocyte, I mean primary, secondary oocyte. Male का स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ना काफी इजी था क्योंकि वो प्यूबर्टी से स्टार्ट हो रहा था। यहाँ पे oogenesis, first of all what is oogenesis? Genesis means synthesis, oo means ovum, ovum का सिंथेसिस इज oogenesis. बेटा oogenesis in female starts from the intrauterine life. जब बेबी मदर के वुम्ब के अंदर थी तभी से इसका oogenesis स्टार्ट हो गया था। तो हमें इस oogenesis टॉपिक को तीन पार्ट में पढ़ना है। पहला, oogenesis का कितना पार्ट इंट्रा यूट्राइन लाइफ में हो रहा है, मतलब इंट्रा यूट्राइन फेस में है जब वो मदर के वुम्ब के अंदर है। दूसरा, during the birth till puberty क्या क्या प्रोसेस हुआ एंड आफ्टर प्यूबर्टी क्या क्या होता है। तीन फेज। पहला, मदर के वुम्ब के अंदर थी तो oogenesis का कितना part, from birth to puberty कितना part and from puberty to the menopause कितना part. Clear? Okay, let's start the lecture. So बेटा oogenesis मतलब होता है ओवम का प्रोडक्शन। ओवम और ओवा सेम होते हैं बट एग कंप्लीटली डिफरेंट है। नाउ oogenesis स्टार्ट होता है जब जर्म सेल या प्रीमोर्डियल, प्रीमोर्डियल सेल जिसे हम कहते हैं gamete mother cell. So gamete mother cell सबका मतलब सेम है, एक डिप्लॉइड 46 क्रोमोसोम कंटेनिंग सेल जो कि है ऊगोनियम। बेटा एक है आपकी बेबी, अभी हम बात करें इंट्रा यूट्राइन लाइफ, तो ये सारी चीजें कब चल रही है? Intra uterine life. Okay, pen change कर लेते हैं। सपोज कीजिए ये एक ओवरी है, ओवरी के अंदर ऊगोनियम बनने लग गए। कब? जब बेबी मदर के यूट्रस के अंदर थी। तो जब वो यूट्रस के अंदर है तो उसकी ओवरीज ने ओगोनियम बनाना शुरू कर दिया। पॉइंट नंबर वन। अब यही ओगोनियम कुछ मैच्योर हो जाती हैं, ये ओगोनियम मैच्योर हो जाती हैं और कन्वर्ट हो जाती हैं primary oocyte. Cyte mean cell, ova produce करने वाली सेल। सो ऊगोनियम जो कि अभी इंट्रा यूट्राइन लाइफ की बात कर रहे हैं, ओगोनियम थी, उसमें से कुछ ओगोनियम मैच्योर हो गई और वो प्राइमरी oocyte में कन्वर्ट हो गए। यहाँ पे भी क्रोमोसोम नंबर 46 ही है बेटा। अब प्राइमरी oocyte क्या करती है? प्राइमरी oocyte कवर हो जाती है या इनके ऊपर कुछ लेयर आ जाती हैं जिन्हें कहते हैं ग्रैन्युलोसा सेल्स। तो जब ग्रैन्युलोसा सेल्स कवर करने लग जाए प्राइमरी oocyte को, तो ये कन्वर्ट हो जाती है इनटू प्राइमरी फॉलिकल। तो फॉलिकल के अंदर होता है oocyte. Point to be noted, primary follicle या कोई भी फॉलिकल हो, फॉलिकल के अंदर होते हैं oocyte. क्लियर? प्राइमरी oocyte कुछ नहीं है, ये एक मैच्योर्ड इनलार्ज वर्जन है जर्म सेल का, ओगोनियम का। अब हम NEET पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे देखेंगे। ओगोनियम जो कि इंट्रा यूट्राइन लाइफ में है, ओगोनियम बनते हैं जब बे-, बेबी मदर के यूट्रस में है। सो, जैसे ही एक बार बेबी का बर्थ हो गया, ओगोनिया आप ऐड नहीं कर सकते, एक फिक्स ओगोनिया रह जाती है after birth. So oogonia multiply in number when baby is inside the uterus. जैसे ही एक बार बेबी का बर्न हो गया, बर्थ हो गया, तो बेबी ओगोनिया मल्टीप्लाई या और मल्टीप्लाई और प्रोड्यूस नहीं कर सकती है। So no more oogonia, oogonia is added after birth, added after birth. तो ये है ओगोनिया जो है वो इंट्रा यूट्राइन लाइफ में ही बनेगी, ठीक है। नाउ सेकंड, ये कुछ ओगोनिया मैच्योर हो जाती है प्राइमरी oocyte में। क्लियर है? ये तो क्लियर है, ओके। प्राइमरी oocyte अपने ऊपर ग्रैन्युलोसा सेल्स बनाना शुरू कर देगा और जिसके वजह से हमारे पास अभी प्राइमरी फॉलिकल बनके तैयार हो गई है। तो what is primary follicle? Granulosa cell surrounded by, uh, primary oocyte. तो प्राइमरी oocyte के ऊपर बहुत सारी ग्रैन्युलोसा। सो ये सारा मतलब प्राइमरी फॉलिकल तक जो फॉर्मेशन है वो कहाँ पे हो गया? इंट्रा यूट्राइन लाइफ में। जब बेबी मदर के यूट्रस के अंदर है तभी उसके पास प्राइमरी फॉलिकल बन के तैयार हो गए। ये क्लियर हुआ? So oogonia, primary oocyte, primary oocyte surrounded by granulosa cells is equal to primary follicle. ये फिक्स कर लीजिए अपने दिमाग में, कहाँ पे है? इंट्रा यूट्राइन लाइफ में। अब देखिए बेटा क्या होता है, प्राइमरी फॉलिकल।
आ, एक फीमेल के अंदर दो क्या होते हैं, दो ओवरीज होते हैं। एक ओवरी के अंदर होती हैं सिक्सटी थाउजेंड से लेके eighty thousand primary follicle fix. Clear? अब देखिए यहाँ पे थोड़ी सी कंट्रोवर्सी है जो कि हम दूसरे पेज में जाते हैं। मैंने कहा आपके पास है प्राइमरी फॉलिकल, पेन चेंज कर देते हैं, अ, ले लेते हैं। आपके पास है प्राइमरी फॉलिकल, बट बेटा क्या होता है कि जब बेबी का बर्थ हो गया, बर्थ से लेके प्यूबेरिटी तक बहुत सारे प्राइमरी फॉलिकल डीजनरेट हो गए, डीजनरेट हो गए। मींस प्राइमरी फॉलिकल कहाँ बन के तैयार हो गया था? इंटरयूट्राइन लाइफ में। लेकिन जैसे बेबी का बॉर्न हुई, बेबी बॉर्न हुई, तब से लेके प्यूबेरिटी तक प्राइमरी फॉलिकल डीजनरेट होते रहे। सो फिर अब जब प्यूबेरिटी पे आ गई है, अब जब प्यूबेरिटी पे आ गई है तो female baby, female, female baby okay के पास कितना रह गया? ओनली सिक्सटी थाउजेंड से लेके, सिक्सटी थाउजेंड से लेके एटी थाउजेंड कितना रह गया प्राइमरी फॉलिकल। सो प्यूबेरिटी में फीमेल के यूट्रस में जो आपका, सॉरी, फीमेल की जो ओवरी है उसमें कितनी रह गई, कितनी रह गई प्राइमरी फॉलिकल? सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड से एटी थाउजेंड। क्लियर है कि नहीं? ये वाला टॉपिक भी खत्म हो गया I guess. Now बेटा अब हम बात करते हैं प्यूबेरिटी को लेके। प्यूबेरिटी, अब बेटा प्यूबेरिटी हो रहा है, उसको प्यूबेरिटी हो गया। अब देखिए अब क्या है आपके पास है प्राइमरी फॉलिकल। अब ये प्राइमरी फॉलिकल कन्वर्ट होती है secondary follicle, secondary follicle convert होती है tertiary follicle, tertiary follicle convert होती है ग्राफियन फॉलिकल, जिसे आप कहते हैं मैच्योर फॉलिकल। क्या कहते हैं? Mature follicle. और ग्राफियन फॉलिकल फिर क्या हो जाएगा? बर्स्ट हो जाएगा और क्या रिलीज कर देगा? ओवम रिलीज कर देता है। एम आई क्लियर? क्या रिलीज करता है? ओवम रिलीज करता है। अब ये क्वेश्चन है मैम, ये आपने क्या बता दिया, तो इसको भी ध्यान, ध्यान से देखिएगा, देखिए प्यार से देखिए इसको। प्यूबेरिटी में क्या होता है कि जब आपका प्राइमरी oocyte है, प्राइमरी oocyte सराउंड होने लग जाता है ग्रैन्युलोसा सेल्स, ग्रैन्युलोसा लेयर में। तो primary oocyte plus granulosa cells एक लेयर है तो हम उसे प्राइमरी फॉलिकल कह देंगे। अब क्या हो जाता है, प्राइमरी oocyte तो है लेकिन सिर्फ एक ही, ही ग्रैन्युलोसा सेल्स की लेयर नहीं है, बहुत सारी आ गई। मान लीजिए दो आ गई, तो जब दो ग्रैन्युलोसा सेल्स है विद प्राइमरी oocyte तो हम उसे सेकेंडरी फॉलिकल कह देते हैं। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, आपके पास कितनी फिक्स, फिक्स है? सिक्सटी थाउजेंड से एटी थाउजेंड। सो सिक्सटी थाउजेंड से एटी थाउजेंड में हमने एक प्राइमरी फॉलिकल को पकड़ा, जब वो प्यूबर्टी में आ गई तो अब धीरे धीरे हर प्राइमरी फॉलिकल कन्वर्ट होने लग जाएँगी इस प्रोसेस में। तो एवरी मंथ एक एक primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle में कन्वर्ट हो रही है। क्वेश्चन है व्हाट इज टर्शियरी फॉलिकल? जब ग्रैन्युलोसा सेल्स इतनी ज्यादा हो जाए कि प्राइमरी oocyte और बहुत ज्यादा multiple layer of granulosa cells की एक आउटर थेका बन के तैयार हो जाए और इंटरनल लेयर बन के तैयार हो जाए, एक आउटर लेयर और एक इंटरनल लेयर, दो लेयर का सेपरेशन हो जाए। और हम देखेंगे कि इनके पास एक गड्ढा होता है, इनके पास एक कैविटी होती है, इस कैविटी में एक येलो कलर का फ्लूइड होता है। तो अभी पहले डिफरेंस देखेंगे what is primary, secondary, tertiary follicle. एक पॉइंट क्लियर है कि फॉलिकल के अंदर है oocyte. Clear? Clear? Okay. Now हर मंथ में, मंथ में प्राइमरी फॉलिकल सेकेंडरी फॉलिकल में कन्वर्ट हुआ। कैसे? नंबर ऑफ ग्रैन्युलोसा सेल्स बढ़ा दो। तो यहाँ पे एक ग्रैन्युलोसा लेयर था, यहाँ पे दो ग्रैन्युलोसा लेयर है, यहाँ पे तीन चार पांच। अब इतनी ज्यादा लेयर हो गई कि आउटर वाली और इनर वाली में डिफरेंस दिखने लग गया। सो सेकेंडरी फॉलिकल में क्या होता है, सेकेंडरी फॉलिकल में क्या होता है, थेका फॉर्मेशन, लेयर फॉर्मेशन हो जाती है। यहाँ पे primary follicle and two granulosa cells की लेयर हो जाती है। टर्शरी फॉलिकल में थेका डिवाइड हो जाता है इंटरना और एक्सटर्ना। सो बेटा आपके पास है theca externa and theca interna, theca interna, it is clear. और यहाँ पे एक फ्लूइड भर जाता है जिसे एंट्रम कहते हैं। तो जैसे ही आपके दिमाग में आ जाए एंट्रम, थेका इंटरना एक्सटर्ना, तो वो क्या है, ये है टर्शरी फॉलिकल, वो है टर्शरी फॉलिकल। नाउ यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपका प्राइमरी oocyte पहला मियोसिस दिखाता है और सेकेंडरी oocyte प्रोड्यूस करता है। क्या प्रोड्यूस करता है? Secondary oocyte. ध्यान रखिए क्या प्रोड्यूस करता है, सेकेंडरी oocyte. सो पहला मियोसिस यहाँ पे कंप्लीट होता है, primary oocyte produces secondary oocyte. तो secondary oocyte is the signature of tertiary follicle. Now Graafian follicle के पास क्या है, सेकेंडरी oocyte प्लस एक जोना पेल्यूसीडा। ग्राफियन फॉलिकल जो कि टर्शरी फॉलिकल के बाद आता है, तो सेकेंडरी oocyte तो रहेगा यहाँ पे, लेकिन जोना पेल्यूसीडा लेयर आ जाएगी। Now zona pellucida plus secondary oocyte, now Graafian follicle burst हो जाएगा और क्या रिलीज होता है, एक्चुअली सेकेंडरी oocyte ही रिलीज होता है। जब पे भी ओव्यूलेशन होता है तो ओवम नहीं रिलीज होता है, it is secondary oocyte actually. अब क्या होता है, सेकेंडरी oocyte जाता है मियोसिस सेकेंड, मियोसिस सेकेंड कैसे?
मियोसिस सेकेंड होगा जब स्पर्म एंटर होगा। मैम आप तो बड़ा कंफ्यूज कर रहे हो। बेटा यही तो ट्रिक है, थोड़ा सा एक स्लाइड और बढ़ जाते हैं। देखिए बेटा, मैंने कहा आपके पास है primary follicle, primary follicle convert हुआ सेकेंडरी फॉलिकल, कन्वर्ट हुआ टर्शरी फॉलिकल, कन्वर्ट हुआ Graafian follicle. Graafian follicle burst होता है और क्या प्रोड्यूस करता है? ओवम प्रोड्यूस करता है। बट मैम ये तो देखना पड़ेगा कि एक्चुअली क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। देखिए ध्यान से समझिए, primary follicle means primary oocyte plus granulosa cells. कितनी layer? One layer. Secondary follicles means primary oocyte plus two layer of two layer of granulosa cells. Tertiary follicle में क्या होता है? Primary oocyte first meiosis complete करता है और क्या प्रोड्यूस करता है? Secondary oocyte. बट ध्यान दीजिए, ये है 46 क्रोमोसोम, तो 46 क्रोमोसोम इक्वल डिवाइड होगा। यहाँ पे 23 क्रोमोसोम, तो सेकेंडरी oocyte पहला हैप्लॉइड सेल है। अब ये क्या प्रोड्यूस करेगा? फर्स्ट पोलर बॉडी। तो बेटा फर्स्ट पोलर बॉडी जिसके पास 23 क्रोमोसोम है, बट बेटा ये साइज में बहुत छोटा होता है सेल, सेकेंडरी oocyte बहुत बड़ा साइज होता है। अब ये क्या होता है, पहला मियोसिस कंप्लीट हो गया, तो जैसे ही टर्शरी फॉलिकल बोलूं आपके दिमाग में सेकेंडरी oocyte आ जाना चाहिए। Primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle में प्राइमरी oocyte था, लेकिन जैसे ही टर्शरी फॉलिकल थोड़ा सा मैच्योर हुआ, प्राइमरी oocyte कन्वर्ट हो गया सेकेंडरी oocyte, पहला मियोसिस कंप्लीट कर लिया। अब आपके ग्राफियन फॉलिकल में क्या है? सेकेंडरी oocyte और zona pellucida, zona pellucida, zona pellucida plus secondary oocyte is called as Graafian follicle. अब क्या होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का सर्ज होने लग जाता है, मींस बहुत ज्यादा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन आने लग जाती है। एंड क्या होता है, ये secondary oocyte with the zona pellucida burst होके बाहर आ जाती है। ग्राफियन फॉलिकल में क्या है, बहुत सारे ग्रैन्युलोसा सेल्स हैं, लेकिन इनके अंदर क्या है, secondary oocyte plus zona, zona pellucida layer. अब ड्यू टू LH सर्ज ये बर्स्ट होती है, secondary oocyte with zona pellucida बाहर आ जाता है। तो during ovulation what release? During ovulation zona pellucida containing secondary oocyte releases comes. It's not ovum or egg we release on menstrual cycle. Believe it, believe me. आज आपको थोड़ा सा, थोड़ा सा तो ज्यादा ज्ञान मिला है। सेकेंडरी oocyte में अभी मियोसिस सेकेंड होना है, लेकिन बेटा मियोसिस सेकेंड कंप्लीट होता है जब स्पर्म एंटर करती है। स्पर्म अपना सेंट्रियोल लेके आती है। क्या लेके आती है? सेंट्रियोल लेके आती है। एंड ये सेंट्रियोल एंटर करता है सेकेंडरी oocyte को और देता है सेंट्रियोल, जिससे मियोसिस सेकंड कंप्लीट होता है और अब रिलीज होता है ओवम, जिसके पास है 23 क्रोमोसोम। एंड फिर अभी second polar body, second polar body. So जब हमें मेंस्ट्रुअल हो रहा है उसके बाद ओव्यूलेशन आता है, तो ओव्यूलेशन में हम ओवम एग कुछ रिलीज नहीं कर रहे हैं, हम सेकेंडरी oocyte रिलीज कर रहे हैं। सेकेंडरी oocyte अब वेट कर रहा है स्पर्म के आने का। अगर स्पर्म आ गया तो सेकेंडरी oocyte क्या दिखाएगी? Meiosis second. Meiosis second complete होता है सेकेंडरी oocyte का जब स्पर्म आता है। स्पर्म के पास होती है सेंट्रियोल। सेंट्रियोल जैसे ही आएगा डिवीजन कंप्लीट होगा, सेकेंडरी oocyte क्या प्रोड्यूस करेगी? Ovum, ova plus second polar body. और अब आपकी ये ओवम और सेकेंड पोलर बॉडी में से सेकेंड पोलर बॉडी अपना साइटोप्लाज्म दे देगी और ओवम रेडी हो जाता है to convert into egg, means zygote, embryo, फलाना, and the adult will form if a woman is fertilized by the sperm. So ये था clear idea. So I hope you understand the conclusion. So अभी हम कंक्लूजन लेंगे। तो हमने देखा आपके पास था ऊगोनियम। सो ऊगोनियम था इंट्रा यूट्राइन लाइफ में। इंट्रा यूट्राइन लाइफ मीन्स जब वो मदर के बॉडी के अंदर था तो ऊगोनियम मल्टीप्लाई हो रहा था, ठीक है, इंक्रीज इन नंबर हो रहा था बेटा। बाय विच डिवीजन? माइटोसिस। बेटा माइटोसिस से मल्टीप्लाई होगा। लेकिन बेटा जैसे ही एक, जैसे ही ऊगोनियम मल्टीप्लाई हुआ, अब ऊगोनियम का नंबर फिक्स हो जाएगा आफ्टर बर्थ। लेकिन जब वो इंट्रा यूट्राइन लाइफ में थी तो कुछ ऊगोनियम मैच्योर होके प्राइमरी oocyte में कन्वर्ट हो गए। ये प्राइमरी oocyte graph, ग्रा, ग्राफियन फॉलिकल्स, ग्राफियन फॉलिकल्स और ग्रैन्युलो, सॉरी क्या बोल दिया मैंने, अब यहाँ पे क्या हुआ, सॉरी जस्ट अ सेकेंड, हाँ तो प्राइमरी oocyte किसके लिए, किससे, granulosa, granulosa cells, granulosa cells के द्वारा कवर होने लग जाएँगे और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, प्राइमरी फॉलिकल। सो बेटा आफ्टर बर्थ, आफ्टर बर्थ आपका प्राइमरी फॉलिकल क्या हो गया, बन के तैयार है। तो primary follicle is there after the birth of the baby and these primary follicle will start degenerating till the birth to puberty. Clear? Okay. No more oogonia can be added after birth.
प्राइमरी फॉलिकल बनना तो बॉडी के अंदर ही स्टार्ट हो गया था जब मदर की बॉडी के अंदर थी बेबी, लेकिन प्राइमरी फॉलिकल आपका बर्थ से प्यूबैरिटी के बीच में कुछ डिजनरेट भी हुआ, लेकिन जब वो प्यूबैरिटी पे पहुँच गई तो कितने प्राइमरी फॉलिकल है? 60,000 से 80,000 है। हर मंथ में एक प्राइमरी फॉलिकल, ध्यान रखिएगा, अब जब वुमन को menstural cycle आने लग गई तो एवरी मंथ एक primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, Graafian follicle में कन्वर्ट हो रही है। प्राइमरी फॉलिकल में प्राइमरी oocyte था, सेकेंडरी में प्राइमरी oocyte था, लेकिन टर्शरी में प्राइमरी oocyte सेकेंडरी oocyte में कन्वर्ट हो जाता है by meiosis, by meiosis first, okay, by meiosis first. अब बेटा सेकेंडरी oocyte जैसे ही बना, अब ग्राफियन फॉलिकल में secondary oocyte with zona pellucida है। अब ग्राफियन फॉलिकल बर्स्ट हो जाता है ड्यू टू LH सर्ज, बहुत सारा LH ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन आता है जिसके वजह से ग्राफियन फॉलिकल बर्स्ट हो जाता है। एंड क्या रिलीज होता है during the ovulation? This is called as ovulation. During ovulation क्या बोला मैंने? ड्यूरिंग ओव्यूलेशन क्या रिलीज हो रहा है? Secondary oocyte. नाउ बेटा सेकेंडरी oocyte के पास क्या है? जोना पेलुसीडा। अब ये वेट कर रहा है स्पर्म के आने का। जैसे ही स्पर्म आएगी अपनी सेंट्रियोल दे देगी, सेंट्रियोल मिल जाएगा तो इसका मेयोसिस सेकेंड कंप्लीट हो जाएगा। जैसे मेयोसिस सेकेंड कंप्लीट होगा, ओवम ओवा रिलीज होगा भी 23 क्रोमोसोम और यहाँ पे सेकेंड पोलार बॉडी आ जाएगी, सेकेंड पोलार बॉडी। बट याद रखिए ओवम ओवा तभी रिलीज हो सकता है जब आपका क्या है, आपने फर्टिलाइजेशन किया हो। बिना स्पर्म आपका ओवम और ओवा नहीं है। ड्यूरिंग द ओव्यूलेशन हम सेकेंडरी oocyte रिलीज कर रहे हैं। Always remember one point that जब आपका प्राइमरी oocyte सेकेंडरी oocyte में कन्वर्ट हुआ, जब मियोसिस 1 कंप्लीट हो गई थी, तो आपको ख्याल रखना है यहाँ पे फर्स्ट पोलार बॉडी आई है। I hope you understood the lecture. Now I will take a leave. We will stay tuned for other lectures. Thank you. Bye.